हम लोग टीबी के ट्रीटमेंट के बारे में, एंटी ट्यूबरकुलर ट्रीटमेंट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो टीबी का जो बैक्टीरिया है, जिसकी वजह से टीबी होती है, Mycobacterium tuberculosis. It's a special bacteria with special genes and special cell wall. तो ये इन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, इन्हें दवाओं से एक तरह से बचाते हैं ये। तो जो कॉमन एंटीबायोटिक्स हैं, कॉमन एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स हैं, they are not effective against Mycobacterium tuberculosis, right. तो इसके ट्रीटमेंट के लिए स्पेशल दवाएँ हैं, स्पेसिफिक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग्स हैं, और इस जो यहाँ हमने लिखी हैं जो है फर्स्ट लाइन ड्रग्स, और इन इन बैक्टीरिया में रेजिस्टेंस डेवलप करने की क्षमता होती है। रेजिस्टेंस यानी दवा से बचने की क्षमता होती है इनके अंदर कि ये अपने अंदर परिवर्तन, अपने अंदर चेंज कर लेते हैं। इनमें जेनेटिक और स्ट्रक्चरल चेंजेस आते हैं जिससे ये अपने आप को दवा से बचा सकती हैं। तो there is a problem of resistance and it's a slowly multiplying bacteria. धीरे धीरे मल्टीप्लाई करता है ये, अपनी संख्या बढ़ाता है ये। ऑलराइट, तो इसमें जो दवाएँ इस्तेमाल की जाती हैं first line drugs, because there are second line drugs also. तो फर्स्ट लाइन ड्रग्स में लाइक आइसोनिकोटिनिल हाइड्राजीन है, आई एन एच है, जिसे हम लोग एच से डिनोट करते हैं, या रिफैम्पिसिन है जिसे हम आर से डिनोट करते हैं, इथाम्बिटॉल है ई, पायराजिनामाइड जेड, स्ट्रेप्टोमाइसिन एस। ये चार दवाएँ मोस्टली ये ओरली टैबलेट या सिरप के रूप में दी जाती हैं और ये इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के रूप में अवेलेबल है जो। इधर ये नंबर्स जो हैं ये बेसिकली इनकी डोज लगभग इंडिकेट करती है, means there is a definite dose, दवा की डोज जैसे होती है, जैसे 5 मिलीग्राम पर के जी, 10 मिलीग्राम पर के जी, राइट, 20 मिलीग्राम पर के जी, thirty milligram per K G, fifteen milligram per K G, मतलब जो रिकमेंडेड डोज है उसी के हिसाब से दिया जाता है। And they have a maximum dose also, जैसे एक मैक्सिमम है कि इसको हम 300 मिलीग्राम मैक्सिमम दे सकते हैं, या लाइक ये 600 मिलीग्राम इसे हम मैक्सिमम दे सकते हैं। डॉक्टर्स देते हैं इसे, जो ट्रीट करेंगे, ट्रीटिंग फिजिशियन है, वो इन बातों का ध्यान रखते हैं कि there is a maximum dose जो है, राइट। इसी तरह से जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन की 1000 मिलीग्राम या 1 ग्राम मैक्सिमम इसका इंजेक्शन दिया जाता है, राइट। इसका 2000 मिलीग्राम जैसे मैक्सिमम डोज है इसका, राइट। और लाइक इथाम्बिटॉल है जैसे 1500 मिलीग्राम है मैक्सिमम, इस तरह से इसकी डोज दी जाती है जो, राइट। तो ये तो दवाएँ हैं इसकी जो है, these are the drugs. Why these drugs? Normally these drugs are used only in the treatment, है ना, in the treatment of tuberculosis. हालांकि इसमें से कुछ दवाएं जैसे रिफैम्पिसिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, और जगहों पर भी इस्तेमाल की जा सकती हैं, लेकिन ये स्पेसिफिक दवाएं हैं, फर्स्ट लाइन ड्रग्स जो टीबी का इलाज करती हैं जो। ऑलराइट, तो ये दवाएं जो इस्तेमाल की जाती हैं, दी जाती हैं, वो शुरुआत में ज़्यादा दवाएं दी जाती हैं, मोर ड्रग्स, जिसे हम लोग इंटेंसिव फेस बोलते हैं जो है। तो शुरुआत में जो ज़्यादा दवाएं दी जाती हैं, जैसे मान लीजिए चार दवाएं शुरुआत में दे दी गई जो है, तो ज़्यादा दवाएं इसलिए दी जाती हैं ताकि मैक्सिमम बैक्टीरिया मारे जाएं जो है, पेशेंट एसिम्टोमेटिक हो जाए, मरीज़ की जो परेशानी है जैसे बुखार है, खांसी है, इसमें ये ख़त्म हो जाए, मरीज़ का वेट गेन होने लगे, भूख लगने लगे, और मरीज़ के अंदर जो बैक्टीरिया की संख्या बहुत ज़्यादा होती है वो कम हो जाए, ताकि जब वो खांसे, बोले, छींके तो बैक्टीरिया बाहर न निकले और दूसरों को इन्फेक्शन न दे सकें, जो उनकी इन्फेक्टिविटी समाप्त हो जाए। और जब ज़्यादा दवाएं शुरुआत में दी जाती हैं तो जब बैक्टीरिया को कई दवाएं कई तरह से मारती हैं, बिकॉज इनका साइट ऑफ एक्शन अलग-अलग होता है, अलग-अलग ढंग से काम करती हैं ये, तो बैक्टीरिया जैसे समझ नहीं पाता इन दवाओं को और रेजिस्टेंस नहीं डेवलप कर पाता है, राइट। तो वेरियस रीजंस की वजह से शुरुआती जो इनिशियल 2-3 महीने होते हैं, तब बैक्टीरिया को मारने के लिए, बैक्टीरिया को एलिमिनेट करने के लिए ज़्यादा दवाएं इस्तेमाल की जाती हैं, अच्छा, राइट।
उसके बाद कंप्लीट एलिमिनेशन के लिए कि बैक्टीरिया जो बचे खुचे बैक्टीरिया हैं, जो स्लोली मल्टीप्लाई कर रहे हैं बैक्टीरिया हैं, राइट, तो कम्प्लीटली उनको समाप्त करने के लिए ज़्यादा समय कम दवाएँ, less drugs, less number of drugs, longer duration के लिए, जैसे चार महीने, छः महीने, आठ महीने ऐसे दिया जाता है इसको जो। ये दो तीन महीने दिया जाता है, राइट। ऑलराइट, तो देखिए टीबी के इलाज के लिए जो दवाएँ दी जाती हैं, तो टीबी के पेशेंट्स को जो कैटेगराइज किया गया है, जैसे कुछ पेशेंट्स हैं जो कॉन्टैक्ट्स हैं, कुछ चिल्ड्रन बच्चे कॉन्टैक्ट्स। कॉन्टैक्ट्स का मतलब आपको हम बता चुके हैं कि कुछ बच्चे कुछ ऐसे लोगों के कांटेक्ट में रहते हैं और काफ़ी देर तक रहते हैं, इंटीमेट कांटेक्ट में रहते हैं, जैसे इन्फेक्टेड मदर के साथ रहते हैं, तो वो कॉन्टैक्ट्स हैं, तो इनको और ऐसे पेशेंट्स जो कि इन्फेक्टेड पेशेंट के कांटेक्ट में है और साथ में उनमें मंटूक्स टेस्ट किया गया है, लेकिन वो पेशेंट एसिम्टोमेटिक है लेकिन मंटूक्स पॉजिटिव है। एसिम्टोमेटिक यानी मरीज़ को कोई परेशानी नहीं है लेकिन मंटूक्स पॉजिटिव है। मंटूक्स पॉजिटिव होना इस बात का इंडिकेशन है कि उनके अंदर इन्फेक्शन मौजूद है, लेकिन उसकी वजह से कोई सिम्टम नहीं है। एसिम्टोमेटिक, ए एस का मतलब एसिम्टोमेटिक मंटूक्स पॉजिटिव है जो है। तो इनमें प्रोफाइलेक्टिक थेरेपी दी जा दी जाती है, राइट, या दी जा सकती है, रिकमेंडेड है। तो जैसे इसमें रिफैम्पिसिन का इस्तेमाल करते हैं छः महीने के लिए, सिक्स एच वो आइसोनियाजिड का इस्तेमाल करते हैं, I N H का इस्तेमाल करते हैं सिक्स एच, या कुछ जगहों पर सिक्स आर एच भी लिखा गया है कि रिफैम्पिसिन और आइसोनियाजिड दोनों का इस्तेमाल किया जाता है। बिकॉज अकेले आइसोनियाजिड का इस्तेमाल करने से, सिंगल दवा के इस्तेमाल होने से there is a risk of bacterial resistance, कि बैक्टीरियल रेजिस्टेंस डेवलप करेगा, राइट। कुछ जगहों पर जो कॉन्टैक्ट्स हैं जो हैं, है नहीं, उनमें कॉन्टैक्ट्स हैं, उन्हें भी ये ट्रीटमेंट देने के लिए कहा लिखा गया है जो, right. It depends on the treating doctor, right. और कि जो कॉन्टैक्ट्स हैं भले ही वो मंटूक्स नेगेटिव हैं, लेकिन चूँकि वो हाईली इन्फेक्शियस पेशेंट्स के साथ में रहते हैं, उनके अंदर टीबी का बैक्टीरिया उनके अंदर जा सकता है, तो इन्हें भी ट्रीटमेंट दिया जाता है कि कुछ जगहों पर रिकमेंडेड है इनको भी ट्रीटमेंट देना छः महीने के लिए जो है। ऑलराइट, ये तो है प्रिवेंटिव प्रोफाइलेक्टिव ट्रीटमेंट, मतलब इनमें टीबी के सिम्टम्स नहीं हैं या कोई सिम्टम नहीं है इनके अंदर, ये प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट है। अब जो क्यूरेटिव ट्रीटमेंट होता है, यानी जो बच्चे हैं जिनमें जिनमें टीबी की वजह से जो इन्फेक्शन है उसकी वजह से सिम्टम्स हैं, उनकी दो कैटेगरी बनाई गई हैं, जैसे कैटेगरी वन। तो category one all patient, all new patient जो फर्स्ट टाइम डायग्नोज हुए हैं कि उनके अंदर टीबी है, न्यू पेशेंट है, तो उनमें जो रिकमेंडेड ट्रीटमेंट है वो है two H R Z E, right. यानी दो महीने के लिए I N H rifampicin, pyrazinamide, ethambutol ये दिया जाता है। और इंटेंसिव फेज़ है, this is intensive phase and it is followed by right like six H R या फोर एच आर, राइट, यानी चार महीने के लिए कम दवाएं, आइसोनियाजिड, रिफैम्पिसिन चार महीने के लिए इनको दिया जाता है जहाँ। तो this is the maintenance phase है ये। ऑलराइट, इसी तरह से देर आर जो क्यूरेटिव ट्रीटमेंट है जिनमें टीबी है, उसका जो सेकंड कैटेगरी है, तो उनकी सेकंड कैटेगरी में कैटेगरी टू, इनमें वो है जो जैसे जो डिफ़ॉल्टर्स हैं। डिफ़ॉल्टर्स का मतलब ऐसे पेशेंट्स जो जो ट्रीटमेंट बीच में ही छोड़ देते हैं, राइट। जैसे उनमें दो महीने ट्रीटमेंट लिया, ट्रीटमेंट लेने के बाद जो है उन्होंने ट्रीटमेंट छोड़ दिया बिकॉज उनमें आराम लगने लगा कि अब उनको परेशानी नहीं है, अब बुखार नहीं है, खांसी नहीं है, उन्होंने ट्रीटमेंट छोड़ दिया, डिफ़ॉल्टर्स। या जिन्होंने कंप्लीट ट्रीटमेंट लिया है उनमें रिलैप्स हो गया है, डॉक्टर ने जितना एडवाइस किया उतना फुल ट्रीटमेंट लिया है और उन्हें क्योर्ड घोषित कर दिया गया है कि ये ठीक है और उनका ट्रीटमेंट डॉक्टर ने ही बंद किया है, लेकिन बाद में उनमें दोबारा से टीबी हो गई, टीबी के सिम्टम्स आ गए, फीचर्स आ गए, दोबारा टीबी डायग्नोसिस, वो रिलैप्स केसेस हैं। या ट्रीटमेंट फेलियर केसेस होते हैं, ट्रीटमेंट फेलियर केसेस का मतलब कि किसी पेशेंट में जो कैटेगरी वन का पेशेंट था उसको ट्रीटमेंट दिया गया, लेकिन कुछ महीने कुछ हफ्तों ट्रीटमेंट देने के बावजूद, राइट, उनमें जैसे तीन तीन महीने इलाज दिया गया उनके अंदर, लेकिन उनमें अभी भी इम्प्रूवमेंट नहीं हो रहा है। जैसे उनके स्प्यूटम में जो टीबी का बैक्टीरिया निकल रहा था वो स्प्यूटम नेगेटिव नहीं हो रही है, या उनकी खांसी नहीं जा रही है, वो उनका बुखार नहीं उतर रहा है, दे आर नॉट इम्प्रूविंग, उनका जो वेट है वो इम्प्रूव नहीं कर रहा है, मतलब अभी भी उनमें सिम्टम्स मौजूद है और उनके अंदर टीबी होने की अभी भी संभाव, अभी भी एविडेंस मिल रहा है, उन्हें हम बोलते हैं कि इसमें ट्रीटमेंट फेल कर रहा है, जो ट्रीटमेंट इज़ नॉट वर्किंग। तो कैटेगरी टू पेशेंट्स जो हैं इनमें जो इलाज दिया जाता है उनमें है जैसे two H R Z E plus S, S का मतलब streptomycin, right. It is followed by one H R Z E and then it is followed by, देखिए यहाँ पर एस बंद कर दिया गया है, उसके बाद like five H R E. Five H R E का मतलब है कि पाँच महीने के लिए ये पाँच ये दवाएं चली जाएंगी जहाँ। तो ये इनिशियल इंटेंसिव फेज़ है और ये जो है मेंटेनेंस फेज़ है कंप्लीट एलिमिनेशन ऑफ बैक्टीरिया के लिए। दिस इज़ द ट्रीटमेंट जो है। अब देखिए जैसे एच है यानी आइसोनियाजिड या आइसोनिकोटिनिल हाइड्राजीन या रिफैम्पिसिन है और पायराजिनामाइड है। पेशेंट्स को जब ये दवा दी जाती हैं तो इनकी वजह से कुछ एडवर्स घटनाएं होने की संभावनाएं होती है। जैसे इनकी वजह से हेपेटोटॉक्सिसिटी, लिवर को नुकसान पहुंचने की संभावना होती है। जैसे लिवर के अंदर सेल्स हैं, ये लिवर है, लिवर के सेल्स हैं हेपेटोसाइट्स, तो लिवर के सेल्स में कुछ एंजाइम्स होते हैं, लिवर एंजाइम्स हैं, लिवर के सेल्स में एंजाइम्स। तो जब आदमी इन दवाओं को खाता है, राइट, जैसे बच्चों को हम टीबी के बारे में बात कर रहे हैं, तो कभी-कभी इस बात की संभावना होती है कि वो दवाएं जब लिवर से होकर गुजरती हैं तो इन दवाओं की वजह से हेपेटोटॉक्सिसिटी हिपेटोटॉक्सिसिटी, राइट, ये होने की संभावना। और इससे लिवर के सेल्स में जो एंजाइम्स हैं जैसे A L T, A S T, alanine amino transferase and aspartate amino transferase, जो एंजाइम्स जो लिवर के सेल्स में पाए जाते हैं, तो सेल्स में जब इंजरी हो जाती है तो ये सेल से बाहर निकल जाते हैं एंजाइम और मरीज़ के ब्लड में आ जाते हैं। या कभी-कभी लिवर में जो इंजरी होती है तो लिवर में इंजरी होने की वजह से लिवर लोगों में जॉन्डिस हो जाती है, सीरम बिलिरुबिन बढ़ जाता है, जॉन्डिस हो जाती है। आप जानते हैं जब बिलिरुबिन बढ़ जाता है तो जॉन्डिस हो सकती है, जॉन्डिस हो जाती है, सीरम बिलिरुबिन है नहीं बढ़ गया, जॉन्डिस हो गई, इस तरह की संभावनाएं हो सकती हैं। जब आइसोनियाजिड की वजह से न्यूरोपैथी होने की संभावना, नसें जो होती हैं, नर्व्स जो होती हैं, नर्व्स को नुकसान पहुंचने की संभावना होती है। जब और इवन ब्रेन के जो न्यूरॉन्स हैं उनको नुकसान पहुंचा सकता है न्यूरोपैथी, और ब्रेन के जो न्यूरॉन्स हैं उनको नुकसान पहुंच सकता है। तो इस बात का ध्यान रखा जाता है, इन सबको मॉनिटर करते हैं, देखते हैं कि ड्यूरिंग ट्रीटमेंट ये सब तो नहीं हो रहा। और यही वजह होती है because I N H की वजह से जो न्यूरोपैथी होती है उसको प्रिवेंट करने के लिए I N H के साथ विटामिन बी सिक्स या पायरिडॉक्सिन दिया जाता है, राइट। तो ये तीन दवाएं हेपेटोटॉक्सिसिटी कॉज कर सकती हैं, इनकी वजह से न्यूरोपैथी भी हो सकती है। एंड इथाम्बिटॉल जैसे एक दवा है, तो इथाम्बिटॉल की वजह से ऑकुलर टॉक्सिसिटी यानी विज़न को, विज़न पर फ़र्क पड़ सकता है, इस बात पर भी ध्यान रखा जाता है इथाम्बिटॉल। और जो स्ट्रेप्टोमाइसिन है, तो स्ट्रेप्टोमाइसिन का इंजेक्शन अगर दिया जाता है तो इस बात का ध्यान रखते हैं कि इसकी वजह से नेफ्रोटॉक्सिसिटी यानी किडनी को नुकसान पहुंचने की संभावना, नेफ्रोटॉक्सिसिटी। एडवर्स इफेक्ट का मतलब है कि एडवर्स इफेक्ट होने की पॉसिबिलिटी है, है ना, मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम ये सब नहीं होता है, लेकिन अगर होता है तो हमें इस बात का ध्यान रखना है। एंड ओटोटॉक्सिसिटी होने की संभावना, ओटो यानी जो इंटरनल ईयर है, कान के अंदर नुकसान पहुंचने की संभावना होती है, राइट। जैसे कान को, इंटरनल ईयर को अगर नुकसान पहुंचता है तो उसमें कान में टिनिटस होने लगता है, जैसे कान में सीटियाँ बजने लगती हैं, या हियरिंग इम्पेयरमेंट होता है, जैसे कम सुनाई देने लगा।
नेफ्रोटॉक्सिसिटी की वजह से जैसे प्रोटीन यूरिया होने लगा, यूरिन में प्रोटीन आने लगा, राइट। तो इस तरह के नुकसानात, इस तरह की टॉक्सिसिटी होने की संभावनाएं होती है। जो इस बात को, इन सब बातों का ध्यान रखा जाता है। जो थैंक यू।